जहीं दोश्तों नमस्कार स्वागात एक पर फिर से एक और ने जी के वीडियो में और फ्रेंड्स यहां पर हम आपके लिए कर क्या हैं जीके के 30 MCQ आने के 30 जो है महत्पुर्ण सवाल को आप यहां पर कम्प्लीट करेंगे टेस्ट लगाएंगे ठीक है वीडियो के इन तक ब जरूर पढ़े होंगे और उसमें आपको जो है यह परसन जरूर मिला होगा तो देखिए ज्ञान पराप्ती से पूरू भगवान महावीर का जो नाम था वो क्या था करेक्ट टेंसर हो जाएगा ऑप्शन ये वर्दमान था ठीक है भगवान महावीर का नाम ज्ञान पराप किये जाते हैं ठीक है पराफिशन को एक बार फिर से अब समझत लिजेगा करेंसी नौट और एक रूपिये से एक रूपिये के सिक्के और कम मुल के नोट जो है किसकी द्वारा जारी किया जाते हैं खाली अस्थां करेक्ट अंसर हो जाएगा वीत मंत्राले की द्वारा जा तो correct answer क्या हो जाएगा option B हो जाएगा यहां पर बिल्कुल सही बहुत सही ती जो है किस भासा में लिखी गई थी पाली भासा में लिखी गई थी correct answer option B नेश कुशन देखे निमलीखीत में से कौन सा जो है बिद्रोह या फिर आंदोलन बंगाल के छेतर में नहीं हुआ था तो क्या सही अंसर हो जाएगा यहां पर option हम लोग देख लेते हैं सन्यासी बिद्रोह चुवार बिद्रोह पागलपंथी बिद्रोह या फिर option D बगहेरा बिद्रोह तो क्रेक्ट अंसर यहां पर आपका चार नमर का सवाल हो जाएगा का अंसर बगहेरा बिद्रोह जो है यह क्या हुआ था जो है बंगाल के छेतर में नहीं हुआ था ठीक है नेश कुशन देखे निमलीखीत नगरों में से कौन भूमईद रेखा के सरवाधिक नि देखकर के कैसे आप जो है इसको अंसर कर पाएंगे तो इसके लिए आपको क्या है गलोब जरूर लेना होगा ठीक है जो भी सुका मांचितर होता है एक एक अटलस बूक आता है यह टी एलियस ठीक है आप इसको भी जो है अपना जब भी समय मिले आप इसको निहारते रहे देखते रहे ताकि आपका जो भी भी सुक भी सुका जो है निकी जो जो ग्रफी है वह भी प्रस्ण अपका इस तरह से कंप्लीट हो जाए ठीक है तो आप लोग जो है अटलस जरू खरीद लिजेगा और वहां से भी देखते रहिएगा तो यहां पर देखिए निमलिखित में से भूमजद रेखा के सरवाधिक निकट कौन सा सहर है तो सिंगापूर ठीक है निमलिखित में से वह राज कौन सा है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं लगी हुई है अब इस प्रस्ण के लिए भी आपको दिमाग में तुरंत यहां पर जो है मैप जो है दो है दोड़ना च ठीक है तो वह कौन सा राज कौन सा है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं लगी हुए नागालेन बिल्कुल क्रेक्टेंसर हो जाएगा ठीक है तो यह आपका क्या है यह आपका मैप के ऊपर जतना कमांड़ बढ़िया रखेंगे उसी के हिसाब से अब इसका अंसर कर सेकेंगे ठी की विख्यात नरृत रखेंगण नहीं है चार ऑपसन दिये गहें चार में से कौन नहीं है तीन है लेकिन एक नहीं है तो क्या है ऑप्सन Biz लूडिय अरूंड़ेल आम Nature न मुर्ति या फिर स्ट्रूप से उद्धत हुई थी तो उत्तरवेदिक काल बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा आपका निस कुशन देखिए भारत में मोहमद गोरी ने किसको पर्थम अक्ता परदान किया था ठीक है तो इसका सही अंसर प्रेंट हो जाएगा ऑप्शन भी कुतबुदीन एवक को कुतबुदीन एवक इसका बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा निस कुशन देखिए स्रिलंका में अबादी के अधिकान स्लोग खाली इस्थान का अनुसरन करते हैं तो इसका सही अंसर आपको जो है बिल्कुल आप अराम से मार सकते हैं हिंदु धर्म नहीं है इसलाम धर्म न बिल्कुल सही निसरप का हो जाएगा अगला प्रस्न है जल का सापेश अनुविक दरुमान कितना होता है तो जल का सापेश अनुविक दरुमान जो होता है वो होता है ऑप्सन डीस का बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है अठारा चलिए अगला प्रस्न देखिए मानव रक्त का पी-एच मान जो है वो कितना होता है ठीक है माना उरक्त का पी-एच मान कितना होता है तो माना उरक्त का पी-एच मान होता है 7.4 आज रखिएगा इसको नेश पूसन देखिए भारत में सबसे बड़ा कानून अधिकारी किसे माना जाता है तो भारत में सबसे बड़ा कानून अधिकारी माना जाता है भारत के महानियवादी को कर्येक्ट देैं समयधान के निशार स्थान के ? सो कहलाती विधाई की कर्येक्ट देबसे सांध c के साथوجए आपका लगत है ने सिसुेडेस में पड़ते लच्छन कि plaint चलबत हो तो सी के जो पते क्लत्चन яई वह पिता अत्व माता का दोनों के DNA से प्रभावित हो सकते हैं इसीलिए बहुत पर क्या होता है कि बहुत पर कहीं जो हाथशा उगर्द हो जाता है करे आग लग जाती है तो वहाँ पर अगर्जदी कोई बोडी जो होता है अगर जिदी उसको नहीं पहचान पाता है लोग तो उसका DNA टेस्ट करवा लिए जाता है और उससे मिला दिया जाता है तो समझ लिजे कि वह उस घर के सदेश है तो इसमें क्या है कि पीता दोनों मैं से किसी एक आदमी का जो है परभावित हो सकते हैं से उसके परते के लच्छन समझ अब परसंद संख्या अगला देखिए सल्टनत काल के सिक्के टंका ससगानी युवम जी तलकीन धात्मों के बने होते थे तो सही अंसर हो जाएगा चांदी और तांबा के बन की रचना किसने की थी यह अपकर ग्रंथ का नाम है बारह मासा और इसकी रचना किये थे मलिक मुहमद जैसी ने करेक्ट अंसर ऑप्सन से के साथ चला जाएगा आपका अगला प्रसंद देखिए बीजे नगर समराईज के बीतिये ब्याउस्था कि मुझी विसेष्था क्या कि मुझी विसेष्था क्या थी तो वहां भी जो विटीये ब्याउस्था की गई थी उसका मुझी जो एक तरह से कर सकते हैं कि इंकम आने का जो शुरूत था वो क्या था तो वो था बंदरगाहों से अंधनी ठीक है बंदरगाह मतलब जो समुदर के किनारी जहां पर जहाज के खारन क्या था तो पानीपत के युद में जो बाबर जो है आप जियुजई हुआ उसका मुख मुल जो कारन था तुखलमा पर था ठीक है तुगलमा पर था हमारे यूटूब चैनल पर अगर जिद्धि आप यहां पर जो है पानीपत का यूद करके अप सर्च मारेंगे तो आपको तीनों पानिपत के यूद के बारे में आपको वीडियो मिल लाएगा तो आप इसको सर्च कर सकते हैं उसमें आपको ये तुगलमा पर था क्या था तुगलमा बीधी क्या था कैसे बाबर विजयी रहा कौन सा जुद में कौन विजयी रहा सारा डीटियल आपको वह होगा जरूर देख लिएगा अगर आपके पास समय होतो हो चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रस्ट की और तो यहां पर उसका मूल कारण क्या था बाबर को जीद हासिल करने का तो तुगलमा पड़ता था ठीक है कि उसके बाद देखिए विकलपों में से समधित सब्द को या पर जुब को चुनिए एक तरह से कर सकते हैं कि इस तरह का करने के लिए जो है माइन टेस्ट करने के लिए सारे प्रस्ल दिया ठीक है तो सही अंसर आपको इसमें छाटना है तो देखे वर्ग जो है इसकी क्या होती है चार बुजा होती है तो उसी तरह से यहां पर आपको छाटना कि इसमें से कौन सा सही अंसर हो जाएगा तो यहां पर देखे बिल तु शूरी से जो दूरी बढ़ती है ये आपका सूरी ठीक है इस छेतर के ओर आने के बढ़ते दूरी की ओर ज़िती है उसमें से आपको यहाँ पे नंबर करना है और इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा सबसे निज़िक ग्रहज़ों बुद ए यह सूरी है और यह मंगल है तो आप संच गल पहले बूद है फिर सुक्र है ...पिर्तिवी ... पिर मंगल है ... करेक्ट चले भारत के कितने राजियों में समुद्र तर्थ हैं बहुत ही असान और बहुत ही इंपोर्टेंट सवाल है जिनके जिनको पता होगा उनके लिए तो बहुत मज़े की बात है जिनको नहीं पता है वो लोग सचले कि भारत के कितने राजियों में समुद्र तर्थ है करेक्ट एंसर क्या होगा ऑप्सण जी हो जाएगा नो अगला प्रस्ण हैं आज्जवक संप्रदाई के संस्थाबक करे संस्थाबक माने जाते मखली को साल ऑप्सन डी यहां पर सही अंसर हो जाएगा देखें बराबर अगर अगर यह आप टेस्ट लगाते हैं न तो बहुत ही असान हो जाएगा आपके लिए जैसे कोशन आप यह सामने आएगा आप अराम से अंसर उसका कर सकते हैं इसलिए जरूरी नहीं कि आप हमारे लेकिन जब भी आपको मौका मिले समय मिले अगरे आप सो भी रहे हैं तो क्या करिए कि एक वीडियो स्टाट करिए अपना कान के पास लगा यह फिर फोन लगा यह और उसको सुनते रहे सून के भी बहुत सारा प्रसन आपको आद हो जाते हैं ठीक है तो एक तरह से यह प्र तो ऊठके गाड़ी में सफर करते हैं उस तायम भी आप इसका सकते हैं हैं तो आप बराबर उसका सब करने से कहा है कि को मन लगा रहेया तो प्रसन के और लोटते हैं नगर निगम ठीक है हर बड़े सहर में एक नगर निगम होता है जो तो साब सभाई देख रेक वगरा कि सारा कुछ जीमा समालता है ठीक है चलिए अगला प्रस्ण की से सासक वंस ने मंदीरों एवं बरहमनों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था तो वो सासक वंस का नाम आपको बताना है तो इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा गुप .. अगला प्रसंद यह इसी लेवल का उनौग दे लिया उसे त्रह प्रस्ण है तो इसका आप को अंसर देना में समझने तो क्या इसका हो जाएगा पहले सबसे पहले हम लोग प्रस्ण को समझ लेते हैं कि विद्धियूत परवाह, अंपीएर में माप आजाता है तो यहां पर दुसरा क्या सतिक बैठता है, तो हम लोग कारि को जूल में मापते हैं, ठीक है संसे स संसे तरह से 172 किसे से होगा ठीक है तो 22 का समंद्द यहां पर आपको दिया हुआ है इसका अंसर बदाने क्या हो सकता है नहीं रिपीट हो गया है और उसके बाद यहां पर देखिए बहुत ज़्यादा पर यहां पर आपका यहां पर तो यहां पर आपका reflects होटा आ समाप्त आपको ये वीडियो कैसा लगा लगा पसंद आया और इस तरह का वीडियो अधिक देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अभी तुरंद कर लिजिए वीडियो को लाइक करिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्यू मि दूसरे वीडियो में तब तक के लिए बाई जेहिन जे भारत